हेलो एवरीवन, मैं Abhishek Maurya, physics lecturer of SitaInterCollege, आप सभी का SitaGroupOfEducation channel पर स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश का अपवर्तन, जो कि कौन सा पार्ट, सेकंड पार्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं। पहला पार्ट जो था आपने उसमें केवल रिफ्रैक्शन के बारे में सीखा था, रिफ्रैक्शन क्या होता है, मीडियम अगर चेंज होते हैं तो कैसे रिफ्रैक्शन होता है, क्यों जो रे होती है, रिफ्रैक्टेड रे जो होती है, अपवर्तित किरण, वो क्यों बेंड कर जाती है, कभी-कभी अवे फ्रॉम द नॉर्मल होती है, कभी टुवर्ड द नॉर्मल हो जाती है। तो उसी के आगे उसी क्रम में स्टार्ट करते हैं। जैसा कि अगर मान लो कोई ये सरफेस है, ये सरफेस ऐसी है जो दो प्रकार के माध्यमों को आपस में जोड़ती है। अब ऊपर हम कौन सा माध्यम मान लें, विरल, और नीचे कौन सा माध्यम, सघन। अब इस पर अगर कोई किरण मान लो हम गिराते हैं, जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी आपको काउंट करना पड़ेगा, तो इस मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमने माना कितना, एन वन, और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना मान लिया, एन टू। ठीक। अब अगर कोई रे गिरी इस पर, तो पहली बात तो एक नॉर्मल आप ड्रॉ कर दीजिए उस पर, अभिलंब बोलेंगे इसको। अब एक किरण मान लो यहाँ पर ऐसे गिरी, तो आपको पता है कि जब विरल से सघन में किरण जाती है, क्यों? क्योंकि सघन में जो अणु होते हैं वो बहुत पास पास होते हैं, तो किरण किधर मुड़ जाती है, अभिलंब की ओर मुड़ेगी ऐसे। ठीक, ये जो कोण बनता है इसी को बोलते हैं आपतन कोण, इसको बोलते हैं अपवर्तन कोण। यह सिंपल केवल क्या है, अपवर्तन यहाँ पर है। अब इसके देखो नियम क्या है, नियम अपने काम के हैं। पहला नियम ये कहता है कि जो किरण गिरती उसको क्या बोलेंगे, आपतित किरण, और ये क्या है, अभिलंब, और ये है अपवर्तित किरण। तीनों कहाँ होते हैं, एक ही तल पर होते हैं। ठीक, तो पहले नियम का इतना कोई यूज नहीं, लेकिन सेकंड नियम जो है, जिसको स्नेल के नियम से जाना जाता है, वैसे भी ये चैप्टर जो है हाई स्कूल और ट्वेल्थ दोनों स्टूडेंट के लिए है। अभी शुरुआत में बेसिक बेसिक बातें हो रही तो सभी के लिए है। तो अब यहाँ पर देखिए, तो दूसरा नियम क्या कहता है, दूसरा नियम ये होता है, उसे बोलते हैं स्नेल का नियम। अब ये अब मत सीखिए यहाँ पर, N is equal to sine I, कुछ बहुत बच्चों को आपको पता है, एन बराबर sine I by sine R. आप इसको लेकर के काम नहीं करेंगे यहाँ पर ट्वेल्थ में, क्योंकि ये फार्मूला हर जगह पर आप या तो आपको अप्लाई करने का तरीका आना चाहिए, और नहीं आता है तो हम ऐसा आपके सामने तरीका रखेंगे ताकि कोई भी न्यूमेरिकल आपका गलत ना हो। ठीक है, तो दूसरा नियम क्या है, दूसरे टाइप से कैसे इसको हम सीखेंगे। रूल ये होता है, स्नेल का नियम ये है, N one sine I is equal to N two sine R. ठीक, अब अगर हम इस, इसको इधर ट्रांसफ़र कर दें, साइन are को इधर लाएं, तो फार्मूला आ गया sine I upon sine R is equal to N one इधर बटे में आ जाएगा, तो एन टू बाई क्या बन गया, एन वन। ठीक, ये फार्मूला आपको याद रखना है।
अब कैसे, आपको ऐसे नहीं, इस फार्मूले को भी याद रखिए, लेकिन तरीका यूज करने का तरीका क्या है। Sine i by sine r is equal to क्या बोलोगे, N two by N one. N two क्या है, एन टू जिस माध्यम में किरण जाएगी उसका अपवर्तनांक, और एन वन क्या है, जिस माध्यम से किरण आएगी उसका अपवर्तनांक आपको याद रखना है, ठीक। इस तरीके से इसको याद रखेंगे। तो ये तो बना फार्मूला। अब देखो इसको लिखने का तरीका क्या है, जैसे जो ऊपर लिखा है, अब ये तरीका नहीं है लेकिन आपको याद रखना है इसे। Sine i by sine r is equal to, जो ऊपर इसको आप कहाँ लिखोगे बाद में, और जो पहले उसको कहाँ, जो नीचे लिखा उसको आप पहले लिखेंगे। मतलब क्या बोलेंगे, एक से दो में जब किरण जाएगी तो बराबर क्या होगा, sine i by sine r, ठीक। इसी को शॉर्टकट में सीधे किताबों में लिख दिया जाता है N, N is equal to sine i by sine r, लेकिन आप इस तरीके से इसका यूज करेंगे यहाँ पर, ठीक। तो एन टू क्या है, कुछ नहीं याद रख, केवल ये याद रखना एन टू क्या है, तो एन टू जिस माध्यम में किरण जाएगी उसका अपवर्तनांक, एन वन क्या है, जिस माध्यम से किरण आएगी उसका अपवर्तनांक होता है, ठीक। तो यह है स्नेल का नियम। इसको क्या बोलेंगे, एक के सापेक्ष दूसरे का अपवर्तनांक बराबर sine i by sine r. तो ये तो सिंपल केस था इसका, केवल समझने का। अब एक एग्जाम्पल भी इस पर देखते हैं। जैसे मान लो कि ये कोई सतह है जो दो माध्यमों को जोड़ रही है और ये अभिलंब पड़ा यहाँ पर, कोई किरण यहाँ पर आपतित हुई साठ पर, ठीक, कितने कोण पर गिरी, साठ पर। अपवर्तित कितने पर हुई, तो अपवर्तित हुई मान लिया मैंने पंद्रह डिग्री पर, ठीक। इस वाले में जैसे ये वायु है तो वायु का जो अपवर्तनांक होता है वो कितना माना गया, एक। और ये मैंने ऐसा माना है मीडियम जिसके, जिसका अपवर्तनांक आपको निकालना है यहाँ पर, ठीक। तो आप ये मान के चलिए, इसको मत लीजिए, आप ऐसे मानिएगा, आपको आर यहाँ पर फाइंड करना है, ठीक। और हमने क्या दे रखा कि ये किरण, जैसे ये किरण तो गई है ऐसे, तो ये अपवर्तित किरण हो गई, और ये जो है ये सीधे निकाल के हमने दिखा दिया। तो यहाँ से जब ये मुड़ी तो इसको बोलोगे विचलन, ठीक। विचलन मैंने मान लिया कितना का हुआ, पंद्रह का, या पंद्रह तीस ले लेते हैं ताकि आपके रिजल्ट अच्छे से आए, ठीक। बाकी वो तो डेटा जो हम चेंज कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं, डेटा सब खुद ही बोर्ड आपसे डिसाइड कर लेगा। इस मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो आपको मान लो निकालना है, तो आप कैसे निकालेंगे, तो रूल क्या बताया मैंने, N one sine i Is equal to N two sine R. ठीक, एन वन क्या है? उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें से रे आ रही है, तो आती कहाँ से? वायु से। वायु का कितना हो गया? एक। साइन आई, आई की वैल्यू कितनी है? सिक्सटी। एन टू मुझे चाहिए, और साइन आर, आर कितना? तो देखिए ये अभिलंब और ये किरण यहाँ से जानी चाहिए थी, पूरा कोण कितना बनेगा? साठ, विचलन कितना? तीस, तो बचा कितना? तीस। इस सवाल में भले ही तीस तीस दोनों बराबर हैं, लेकिन कभी भी कोई जरूर नहीं कि हर जगह बराबर हो। तो आर की वैल्यू कितनी आ गई? तीस। तो यहाँ पर क्या लिखोगे? साइन तीस। साइन साठ की value root three by two is equal to N two, तीस की वैल्यू कितनी? वन बाई टू, टू से टू कैंसिल, मतलब एन टू इज इक्वल कितना आ गया? रूट थ्री। तो इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना था? रूट थ्री था। तो ये तो क्वेश्चन मैंने आपको करा दिया, एक क्वेश्चन हम आपको भी देंगे, आप लोग घर पर ट्राई करेंगे उसको। क्वेश्चन क्या है सुने, एक कांच का गोला है, कांच का मान लेते हैं या कोई भी मेटल का बना हुआ है, ये इसके लिए अच्छा हो गया। यहाँ पर एक किरण इस पर आपतित हो रही है, कितने पर? साठ पर। इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है? थ्री, और बाहर कौन सा एयर है, तो एयर का कितना होता है? वन। आपको ये बताना है कि यहाँ पर नेट विचलन कितना बनेगा। ठीक, ये चीज़ें आपको निकालनी है यहाँ पर, क्योंकि दो सतहें हैं, दो सतहें हैं तो अपवर्तन दो बार होगा। ध्यान ये रखना कि यहाँ पर कितना किरण मुड़ेगी और यहाँ जब निकलेगी किरण तो कितने कोण पर मुड़ेगी, ये दो चीज़ें आपको यहाँ पर निकालनी है। तो इसको आप लोग ट्राई करेंगे। अब अपवर्तन अगर मैंने सीखा तो इसमें देखते हैं आगे और कैसे कैसे अपवर्तन होता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी इसमें आती है, कांच के एक स्लैब हम लेंगे, कांच का गुटका लेंगे। क्यों? क्योंकि अपवर्तन जो कहानी है बेस्ड किस पर है, इसमें स्लैब आएंगे, ठीक, और ऑपरेंट डेप्थ हम लोग निकालेंगे, आभासिक गहराई निकालेंगे, और लेंस आएंगे और प्रिज्म आएंगे, ठीक। तो इतनी चीज़ें इसमें ऐड होती हैं। अपवर्तन केवल इतनी इतनी चीज़ें जो हैं फिजिक्स में वो चीज़ें अपवर्तन अपवर्तन करती हैं। बाकी मिरर जो होते हैं क्या करते हैं, परावर्तन करते हैं, ठीक। तो परावर्तन का केस अलग होता है, अपवर्तन का इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर ऐड होंगी। तो हमको क्या पढ़ना है, कांच के गुटके द्वारा अपवर्तन, ठीक। पहली बात तो हम एक स्लैब लेंगे, फिर क्या करेंगे, उस स्लैब में एक और स्लैब कंबाइंड करेंगे, तो वो आपके कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनना शुरू हो जाएंगे, ठीक। तो एक मान लेते हैं कांच का कोई स्लैब है, डायग्राम आप लोग अच्छे समझेंगे क्योंकि ऑप्टिक्स थ्योरी जो है टोटल डायग्राम पर आधारित है। डायग्राम अच्छा बना, आपका कॉन्सेप्ट जो क्लियर वहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए, जैसे बाहर हमने मान लिया कौन सा वायु है, ये कौन सा बन गया माध्यम, तो ये कांच मान लिया, और ये माध्यम कौन सा है, फिर वायु है। अब इसके देखो इस सतह पर हमने एक किरण गिरा दी यहाँ पर, ये अभिलंब हो गया, इस पर कोई किरण ऐसे गिरी, ये कोण कितना बनाई, आई। ये माध्यम कौन सा, सघन, तो सघन में क्या होती है, किरण अभिलंब की ओर मुड़ जाएगी, तो ऐसे मुड़ी। ये कोण कितना बन गया, आर। अब इस सरफेस पे जब किरण पड़ी तो यहाँ पर भी एक अभिलंब डाल देते हैं, एकदम सीधी लाइन, इसको मिला लेते हैं। अब जब किरण यहाँ से निकलेगी तो जैसे ये थी ठीक वैसे ही आप दिखाएंगे किरण को, ऐसे जैसे किरण गिरी थी वैसे यहाँ से निकलेगी किरण। अगर मैं इसको आगे बढ़ा दूं तो आगे बढ़ाने पर यह है आपतित किरण और ये निर्गत किरण, इनके बीच में देखो कुछ हमें विस्थापन मिल गया। तो यहाँ से अगर आप लंब डाल देंगे तो ये विस्थापन जो होगा इसको आप किससे लिखेंगे, डी से, इसको बोलते हैं पार्श्विक विस्थापन बोलते हैं। आपको ये भी इसमें फाइंड करना होगा कि न्यूमेरिकल इस पर भी बनते हैं। तो इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, पार्श्विक विस्थापन बोलते हैं। ये डी निकालना होता है। पार्श्विक विस्थापन होता क्या है कि जब किसी कांच के गुटके पर कोई किरण आपतित होती है और निर्गत किरण जो होती है, इन दोनों के बीच की जो लंबवत दूरी होती है उसी को बोलते हैं पार्श्विक विस्थापन बोलते हैं। ठीक, ये अभिलंब हो गया तो इसको हम नाम मान लिया कितना, एन, एन वन, और ये कौन सा बन गया, एन टू। ठीक, किरण गिरी, इसको नामकरण कर लेते हैं पी क्यू आर एस, और ये जो लंब डाल दिया यहाँ पर आपने इसके ऊपर, इसको भी नाम दे देते हैं, चलो ए नाम दे दिया। ठीक, गुटके की मोटाई मान लीजिए क्योंकि ये काउंट होती है, ये मोटाई हो गई टी। अब यहाँ पर देखो गिरी आई पर, तो यहाँ कितना बना आर, तो ये कितना होगा, तो ये जितना ये बनेगा उतना ये भी कितना हो जाएगा आर। ये कोण कितना मान लिया, तो ये हो गया, मान लेते हैं कि चलो स्मॉल ई से लिख लेते हैं। ठीक, पहली बात तो ये मुझे ये दिखाना यहाँ पर, अपवर्तन तो मैंने करके दिखा दिया कैसे अपवर्तन होगा इससे। अब मुझे ये दिखाना है कि जो आपतित किरण होती है और निर्गत किरण एक दूसरे के समांतर होती हैं। अगर समांतर हैं तो ये कोण और ये कोण दोनों बराबर होने चाहिए। तो इसको से, इसको पहले सिद्ध करके देख लेते हैं। पहले पृष्ठ के लिए पहला केस, इस पृष्ठ में देखिए किरण गिरी वायु से किस पर, कांच पर, तो कैसे लिखोगे ए एन जी, वायु से कांच, मतलब वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, ठीक, बराबर, तो वही फार्मूला साइन आई अपान कितना हो गया साइन आर, या टू से ऐसे कर लीजिए, ठीक, तो साइन आर कितना बन गया आर, इसको इक्वेशन आप मान लीजिए। सेकंड केस देखिए इस सरफेस के लिए, तो दूसरे सरफेस में देखिए किरण गई है कांच से वायु में, तो क्या लिखोगे G N A is equal to sine I. अब यहाँ पर एंगल कितना है, आपतन कोण कितना है आर, और यहाँ पर कितना बन गया ई, इक्वेशन हो गई टू। अब एक रूल होता है, क्या रूल है कि अगर आप ए एन जी को जी एन ए लिखना चाहो तो आपको उल्टा करके लिखना पड़ेगा, ठीक। ए एन जी को अगर आप जी एन ए लिख रहे हो तो क्या करना पड़ेगा, एक बटे में उसको आपको करना पड़ जाएगा। अब ये वैल्यू अगर आप यहाँ रखो इसकी जगह पर, देखिए कितना बना, तो sine I upon sine R is equal to, अब ये वैल्यू यहाँ पर तो ऊपर लाओगे तो पलट जाएंगे, तो कितना बन जाएगा साइन ई अपान कितना आया साइन आर, ये दोनों कैंसिल हो गए, बचा कितना sine I is equal to sine E, sine sine cancel, I is equal to E. मुझे यही लाना था जो हमने पढ़ा किताबों में कि आपतित किरण और निर्गत किरण एक दूसरे के समांतर होती हैं, तो समांतर अगर हैं तो यहाँ यहाँ के कोण जो होंगे वो बराबर भी होने चाहिए। तो यहाँ पर कोण दोनों कैसे हो गए बराबर, आई बराबर कितना आ गया ई। तो ये तो पहला पहला केस था इसका। अब हमको निकालना है पार्श्विक विस्थापन जो स्मॉल डी आया है, ठीक, इस पर न्यूमेरिकल बनेंगे। इसको कैसे निकालेंगे देखिए, तो इसको याद करने के लिए आप यहाँ पर देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये डी ए है, ये कोण अगर आर है तो ये कितना बना, तो पूरा कितना होगा, जितना ये है उतना ही, ये आई तो ये भी कितना बना आई, तो ये बचा कितना, तो ये हो जाएगा आई माइनस आर, ठीक, क्योंकि आई ये हो गया तो ये पूरा कोण कितना हो जाएगा आई, आर हटा दो तो जो बचेगा वो ये कहलाए विचलन कोण। तो इस वाले ट्रायंगल में, क्योंकि डी मुझे निकालना है, डी चाहिए, तो इस ट्रायंगल में मुझे कोण मालूम है, तो कोण के सामने की भुजा हो गई लंब, और ये नब्बे नब्बे के सामने वाली भुजा कौन सी बन गई कर्ण, तो साइन थीटा ले लो इसमें, कौन सा त्रिभुज क्यू आर ए, इसमें कोण कितना है आई माइनस are, इसके साथ क्या लेना है साइन, तो साइन ले लोगे तो साइन थीटा क्या होता है लंब बटा कर्ण, तो लंब हो गया स्मॉल डी, और कर्ण कितना बन गया, तो कर्ण हो गया नब्बे, ये नब्बे है, नब्बे के सामने वाला कौन सा क्यू आर, ठीक, चाहो तो इसको इधर ट्रांसफ़र कर दो, तो हम क्या लिख सकते हैं, small D is equal to, ये चीज़ गुणे में आ गई तो क्या बन गया Q R into sine I minus R. इसको इक्वेशन मान लेते हैं थर्ड मान लीजिए, क्योंकि उसी का पार्ट चल रहा है अभी। अब देखिए अगला ट्रायंगल, इस वाले ट्रायंगल में देखो कौन सा, क्यू एन वन आर जो है, इसमें देखिए ये कोण है तो कोण के सामने भुजा लंब हो गई, लेकिन इसका अपने पास कोई काम नहीं है। ये जो भुजा बनी ये क्या कहलाएगी, ये आ, इस ट्रायंगल का आधार बन गई, तो आधार मुझे मालूम, अगर ये टी है तो ये भी कितना हो जाएगा टी। अब ये टी बन गया तो आधार मुझे पता है, कर्ण मुझे चाहिए, कॉस थीटा ले लो, कौन से त्रिभुज में, त्रिभुज क्यू एन वन आर में। अगर इसमें आप कॉस आर ले लो तो कॉस थीटा क्या होता है, आधार बटा कर्ण, आधार हो गया टी, कर्ण कितना बन गया तो कर्ण वही हो गया क्यू आर। ठीक, क्यू आर की वैल्यू यहाँ से निकालिए अब और यहाँ पर उठा के समीकरण एक में रख दीजिए, तो क्या लिख सकते हैं हम यहाँ से, Q R is equal to ये बटे में आ जाएगा तो क्या बन गया टी बटा कॉस आर, और ये वैल्यू कहाँ समीकरण तीन में, तो समीकरण तीन से क्या लिख सकते, small D is equal to ये वैल्यू यहाँ T into sine I minus R upon cos R. ये आपके सामने फार्मूला निकल के आया, किसका, इसे बोलेंगे पार्श्विक विस्थापन, और पार्श्विक विस्थापन का ये फार्मूला बना यहाँ से। चलो ठीक, ये फार्मूला हो गया। अब इस पर देखिए, अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूँ तो जब पार्श्विक विस्थापन हम लोग निकालते हैं तो इस फार्मूले से एंगल एंगल की बात होती है, उस केस में उस मटेरियल का जो अपवर्तनांक होता है उसका कोई काम नहीं होता है। क्यों, कहीं देख लीजिए यहाँ पर एन नज़र आ रहा है आपको, तो इस फार्मूले में कहीं पर एन नज़र नहीं आ रहा है। जब अपवर्तनांक नज़र नहीं आ रहा है तो जब एंगल पर बात करेगा सवाल इस पर, तो आप ये तुरंत मन में ले ले आइए कि वहाँ पर अपवर्तनांक का मेरे पास कोई काम नहीं है। क्या करना होगा, मान लो अगर मैं कह दूँ कि ये साठ पर गिरी, यहाँ तीस बनाया, ठीक, आई बराबर साठ और आर बराबर तीस, थिकनेस इसकी जो मोटाई वो हम कितनी दे दें, मान लो दो मिलीमीटर दे दें, कोई दिक्कत नहीं। टी की वैल्यू मालूम दो millimetre, I minus R, I साठ आर तीस, ठीक, यहाँ पर रखिए और यहाँ पर भी तीस रख दीजिए, मोटाई मिल गई। ठीक, ये तो सिंपल केस था। अगर मान लो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आपसे पूछे जाएं, अच्छे क्वेश्चन इस पर, मतलब हमको ये सीखना महत्वपूर्ण पॉइंट इसके क्या हैं इस फार्मूले के, तो महत्वपूर्ण बिंदु देखिए इसके।
सबसे पहली चीज़ जो ये है, पहला पॉइंट, मतलब डी किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है, ठीक। तो यहाँ पर देखो डी और टी आमने सामने लिखे हैं। आमने सामने का मतलब आप ये समझेंगे डी समानुपाती टी, मतलब कहने का ये है कि अगर टी बढ़ेगा तो डी बढ़ेगा। गुटके की मोटाई अगर मैं बढ़ा दूं तो पार्श्विक विस्थापन जो है हमको ज़्यादा मिलना शुरू हो जाएगा। कहने का मतलब आप ऐसे समझेंगे टी अगर इंक्रीज हुआ तो डी भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। तीर ऊपर लगा रहे हैं, आप समझ जाइए कि बढ़ रहा है, ठीक। तो दोनों समानुपाती, इसलिए टी अगर बढ़ाएंगे तो डी का मान बढ़ जाएगा। दूसरा केस क्या है, कोण पर देखो डिपेंड हो रहा है कहानी, एंगल चल रहे हैं ना। तो अगर मैं आपतन कोण की बात करूं, अगर आई मैं मिनिमम रखूं, कम से कम मिनिमम का मतलब कितना कर सकता हूं, ज़ीरो। अगर आई ज़ीरो मतलब ये किरण कैसे गिरी, देखो ऐसे, ये सतह है, अभिलंब ये है, इसी पर किरण गिर जाए, तो जब इसी पर गिरेगी तो आई बराबर कितना हो गया, जीरो, तो आर बराबर भी कितना हो जाएगा, तो आर भी जीरो। और जब आई जीरो आर जीरो, उस केस में कंडीशन क्या आएगी, डी की वैल्यू जो होगी वो भी जीरो, ठीक। पार्श्विक विस्थापन भी कितना होगा, जीरो आ जाएगा, बराबर ही मानिए एकदम, कितना डी का मान कितना आएगा, जीरो। तीसरी कंडीशन क्या है, अगर मैं आई को बढ़ाना शुरू करूं, ऐसे कुछ कोण पर बढ़ाया तब तो फार्मूला लिखा है, और बढ़ा के मैक्सिमम कर दूं, मैक्सिमम कितना कर सकता हूं, मैक्सिमम सतह पर ला सकता हूं, जिसे ग्रेजिंग इमरजेंस बोलते हैं, ठीक। इस किरण को कहाँ से लाऊं, सतह से स्पर्श करते हुए। तो अगर मैं आई को मैक्सिमम कर दूं, मैक्सिमम कितना कर सकता हूं, नब्बे, नब्बे को या पाई बाई टू आप बोलिए ऐसे, कोण अगर नब्बे किया तो कोण नब्बे करने से फर्क किस पर पड़ा, जो कॉस आर है ये अप्रॉक्सीमेटली कितना हो जाएगा, एक, मतलब इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक के बराबर। क्योंकि अब कॉस आर की वैल्यू अगर एक हो गई तो उस केस में डी की वैल्यू कितनी आई, इसको सॉल्व करते हैं। देखिए D is equal to T, यहाँ पर वैल्यू रखो साइन, यहाँ पर क्या बना pi by two minus R upon कितना आ गया कॉस आर. आप इसको ऐसे ही मानिए, ना चेंज करो अगर आपको नहीं पता है, मान लो कॉस आर आपको पता ही नहीं है, नब्बे पे गिरा है तो पता ही नहीं कॉस कितना बनेगा, ठीक, अपवर्तन कोण कितना बना, तो उसको आप यहाँ से देख लीजिए। साइन नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, मतलब कॉस आर अपान कितना बन गया कॉस आर, दोनों हो गए कैंसिल। तो आप ध्यान से देखो डी जो है किसके बराबर आ गया, टी के, मतलब डी इज इक्वल टू आ गया टी, फिर वही केस मिल गया जो शुरुआत में पढ़ा था, ठीक। तो पार्श्विक विस्थापन जो होता है तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है। अगर हम गुटके की मोटाई बढ़ा दें, जैसे जितने ज़्यादा मोटा गुटका लेंगे हमको डी का मान ज़्यादा मिलेगा, ठीक। आपतित किरण निर्गत किरण जो है उनके बीच की जो लंबवत दूरी है वो ज़्यादा मिलनी शुरू हो जाएगी। आई मिनिमम करूँ, मिनिमम का मतलब आप समझ गए ऐसे किरण थी, इसको हम ऐसे अभिलंब पे ले आए, और जब आपको पता है कि सीधे अभिलंब पर जब किरण गिरती है तो जितने गिरती उतने निकलती चली जाती सीधे, मतलब कहने का क्या हुआ, आई जीरो तो आर भी zero, I zero R zero तो डी भी कितना हो गया जीरो, पार्श्विक विस्थापन मिलेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि किरण के द्वारा विचलन मुझे प्राप्त ही नहीं होगा।
थर्ड केस क्या है कि अगर आई मैक्सिमम हो जाए, मैक्सिमम कितना हो जाए, नब्बे, अगर मैं नब्बे कर दूं मतलब इस किरण को हम ऐसे गिराऊं यहाँ पर, ठीक, सतह से स्पर्श करते हुए, तो जब यहाँ से किरण को गिराओगे तो ऐसे केसेस में आर तो मुझे पता नहीं कितना होगा, उसको मैं यहाँ पर रख के देख लेता हूँ इस फार्मूले में। टी को वही रखा, आई की जगह क्या कर दिया, नब्बे माइनस आर बन गया साइन नब्बे minus theta cos theta cos R by cos R, दोनों कैंसिल, डी इक्वल टू कितना आ गया टी। तो ये थे कांच के गुटके बेस्ड इसकी कंडीशन। अब ये फार्मूला, एक और फार्मूला अच्छा निकालते हैं जिसको, जिसका यूज हम डायरेक्ट करें, ठीक, कोई भी न्यूमेरिकल लगा रहे हो तो वहाँ पर डायरेक्ट करें और तीन तीन चार चार अगर गुटके कंबाइंड होते हैं तो उनका भी केस हम आसानी से सॉल्व कर लें, ठीक। तो देखिए इसमें इसी क्रम में जैसे स्नेल का नियम, अगर मैं यहाँ पर देखूँ, यदि साइन आई माइनस आर को अप्रॉक्सीमेटली कितना कर लूँ, आई माइन आई माइनस आर, मतलब साइन हटा के केवल कोण कर लूँ। क्यों? क्योंकि ये जो हम केस पढ़ रहे हैं वो कौन सी किरण है, ये पैरेक्सियल रे के लिए है, ठीक। पैरेक्सियल रे में क्या होता है, कोण जो होते हैं बहुत सूक्ष्म बनते हैं। अच्छा, तो इसकी वैल्यू हमने कितने के बराबर कर ली, आई माइनस आर, और कॉस आर अप्रॉक्सीमेट कितना हो, कितना हो जाए, एक हो जाए। तो उस केस में पार्श्विक विस्थापन कितना आया, तो d is equal to T sine I minus R upon cos R, इन सब की जगह पर ये वैल्यू रखिए तो देख फार्मूला कितना है टी, ये केवल यहाँ पर साइन हट जाएगा तो कितना आएगा आई माइनस आर अपान में कितना हो गया वन। इसको इक्वेशन फोर्थ मान लेते हैं। अब स्नेल का नियम लगाइए। स्नेल का नियम क्या कहता है, one N two, one N two को हटा के हम सीधे एन लिख रहे हैं अब यहाँ पर, N is equal to sine I by sine R पहली सरफेस के लिए। अब यहाँ से अगर मैंने इन किरणों को पैरेक्सियल रे मान लिया है तो पैरेक्सियल रे के केस में क्या होता है, त्रिकोणमिति फलन हम हटा देंगे और कोण के बराबर उसको ले लेंगे, ठीक। तो इसको हम अप्रॉक्सीमेट क्या लिख सकते हैं, आई बाई आर. यहाँ से आर की वैल्यू निकाल लूँ, इसको यहाँ से हटाइए, आर लाओ यहाँ और इसको यहाँ ट्रांसफर करो, तो आर इज इक्वल टू आ गया आई बाई एन। अब ये वैल्यू उठा करके इक्वेशन फोर्थ में रख दूँ, तो d is equal to T bracket में आई माइनस आर, आर की value I by N, I common ले लीजिए तो फार्मूला है I into T one minus one by N. ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला, कहाँ कहाँ यूज होगा थोड़ी सी हिंट दे देते हैं। जैसे आपसे ऐसे क्वेश्चन बात, बात ऐसे क्वेश्चन की होगी, कहेगा कि एक पर्दा है, स्क्रीन रखी गई, एक लेंस रखा गया बीच में, यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट रखी गई, रे चली पर्दे पर, स्क्रीन, स्क्रीन पर क्या कर दी, इमेज बना दी। फिर क्या कहा जाएगा, उसके बीच में एक स्लैब रख दिया गया, तो जब स्लैब रखोगे तो ऐसे केसेस में जो होगी वो इमेज जो है इसकी तरफ भाग जाएगी, ठीक। जो लेंस है लेंस की ओर विस्थापित होगी, तो ये विस्थापन ही तो है। तो वहाँ पर आप इस फार्मूले का, इसके बिना आप सब न्यूमेरिकल जो है आप नहीं लगा सकते, ठीक। इसीलिए मैंने बताया कि सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला आपका निकल गया है, ठीक। तो ये तो खैर आगे चल करके आपको मिलेगा, अभी कहाँ यूज करोगे इसका, तो उसको यूज करके दिखाते हैं आपको। ये तो थी एक स्लैब की कहानी, और ये दोनों स्टूडेंट्स के लिए है, जो हाई स्कूल के हैं और जो ट्वेल्थ के हैं, दोनों के लिए। अभी तो बेसिक चीज़ चल रही है, अब यहाँ से ट्वेल्थ के लिए भी स्टार्ट हो रहा है सब। अगर मान लो दो स्लैब रखे जाएँ आपके पास और दो के बाद हम एन कर देंगे, उसके बाद आप जानते हैं फार्मूला बनाना, तुरंत जान जाएंगे। इसकी थिकनेस मान लीजिए टी वन और इसकी थिकनेस मान लीजिए टी टू, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसका एन वन और इसका एन टू। आप जान गए हैं, वो टू वन टू वन अब नहीं करेंगे, आप लोग समझ चुके हैं कैसे करना है। पहले बार रे डायग्राम देख लेते हैं। जैसे ये अभिलंब पड़ा यहाँ पर, कोई किरण आपतित हुई ऐसे, तो जब अब यहाँ पर एक रूल है, रूल क्या है, एन टू ज़्यादा है एन वन से, मतलब जो हमने दूसरा स्लैब रखा है ये किसी दूसरे मटेरियल का हो रहा है, ऐसे मटेरियल का बना है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पहले से ज़्यादा है, ठीक। तो ये किरण जो है अभिलंब की ओर मुड़ी ऐसे, यहाँ पर पड़ी, यहाँ पर अभिलंब डाल दीजिए। अब क्या होगा, अगर ये ये वाले मीडियम का अपवर्तनांक पहले से अगर ज़्यादा है तो उस केस में क्या होगा, किरण और अभिलंब की ओर मुड़ जाएगी ऐसे, और फिर यहाँ अभिलंब आप डाल दीजिए ऐसे। तो इस केस में जैसे किरण थी बिल्कुल वैसे ही निकाल देंगे। क्यों? क्योंकि पिछले डेरिवेशन में आप सीख चुके हैं कि आपतित किरण और निर्गत किरण दोनों एक दूसरे के समांतर। क्यों समांतर? क्योंकि ये अगर आई है तो ये आर है, तो ये आर बना, तो ये आर डैश हो गया, तो ये भी कितना आर डैश, तो ये वापस यहाँ से कितना एंगल आपको मिलेगा, तो ये जो एंगल मिलेगा कितना होगा आई, इसी के बराबर, ठीक। तो ये तो रे डायग्राम है, लेकिन आपसे रे डायग्राम का कोई काम नहीं है, ठीक। कहे सवाल तो करिए, अदरवाइज खींचने की जरूरत नहीं, आपको फार्मूला सीखना है। तो पिछले वाला जो एक स्लैब मैंने लिया था उस स्लैब का फार्मूला विस्थापन का क्या आया था, D is equal to I T one minus one by N. इस टी को अंदर ट्रांसफर कर दो तो क्या बना, I T minus T by N. अब इसका यूज करिए इसमें, यहाँ पर क्या लिखा है, केवल टी, तो यहाँ पर अब टी का मतलब टोटल ये है, तो इस टी की जगह पर आप क्या लिखोगे, यहाँ पर आप दूर से देख लीजिए, ये इतनी मोटाई लिखोगे तो कितनी होगी, T one plus T two is equal to I T one plus T two minus, ये जो है ये कंबाइंड दोनों के लिए है, तो इसकी जगह पर क्या लिखोगे, T one by N one, मतलब इसकी मोटाई बटा अपवर्तनांक, फिर माइनस से ओपन करोगे तो माइनस इसकी मोटाई बटा इसका अपवर्तनांक, तो क्या लिखोगे, T two by N two.
अब यहाँ पर एक चीज़ और, जब दो दो तीन तीन गुटके कंबाइंड होते हैं तो उस केस में आपसे डी नहीं पूछेगा, पूछ भी लेगा तो कोई दिक्कत नहीं, आप सीधे जैसे हम कहते हैं ये दो मिलीमीटर और ये तीन मिलीमीटर, ये अंडर रूट दो है, अंडर रूट तीन है, तो ये दो मिलीमीटर ये तीन मिलीमीटर, दो और तीन, अंडर रूट दो, अंडर रूट तीन, खत्म। लेकिन क्या पूछेगा, पूछेगा आपसे, कहेगा इस पूरे का कंबाइंड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताओ कितना होगा, टोटल इसका अपवर्तनांक बताइए। तो टोटल के लिए अगर मान लेते हैं यदि संपूर्ण अपवर्तनांक एन हो तो, तो इसी फार्मूले को ड्राइव करते हैं, I T one plus T two, यहाँ पर एन और यहाँ पर एन, तो एन मिल गया कॉमन, तो ऊपर कितना बना T one plus T two upon आ गया एन। इस इक्वेशन को हम मान लेते हैं फर्स्ट और इसको मान लिया सेकंड। अब देखो दोनों का जो डी होगा वो तो बराबर होगा, भले ही कुछ भी पूछा जाए, पार्श्विक विस्थापन बराबर ही आएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, एक और दो को बराबर कर लें, समीकरण एक व दो से। अगर दोनों को आपने बराबर करा तो ये वाली वैल्यू आप जब यहाँ लिखोगे तो ध्यान से देखो आई और आई कैंसिल हो जाएंगे, ये वैल्यू ये भी कैंसिल हो जाएगी। थोड़ा सा अपने आप सॉल्व कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं इसमें, क्योंकि गुणे भाग केवल करनी है। देखिए ये जब वैल्यू आप यहाँ लिखेंगे तो आई आई कैंसिल, फिर इसके बाद जब ये पद और ये बचेगा तो ये भी कैंसिल, तो बचा कितना, ये जो वैल्यू है इसके बराबर केवल हो गई। तो क्या लिखोगे, T one plus T two by N is equal to T one by N one plus T two by N two. अब ये भी मत सोचना है माइनस कहाँ गया, तो माइनस बेटा यहाँ कॉमन ले लोगे तो ये माइनस माइनस खत्म हो जाएंगे दोनों, ठीक। अब एन को अगर इधर लाओ, इसको अपॉन में भेज दो, तो क्या फार्मूला बना, तो एन इज इक्वल टू कितना आ गया यहाँ से, इस वैल्यू को आप बटे में भेजिए, तो T one plus T two बटा टी वन बटा एन वन और टी टू बटा एन टू, ये फार्मूला निकल गया इसका। और ये फार्मूला जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं उन लोगों को अच्छी तरीके से पता है कि हीट चैप्टर में उन्होंने एक फार्मूला पढ़ा होगा कि दो जब रॉड को हम कंबाइंड करते थे इस तरीके की रॉड को, वो भी सीरीज श्रेणी क्रम में, लंबाई एल वन मानते थे, इसकी एल टू, इसके लिए के वन, इसके लिए के टू, उसमें चालकता गुणांक। तो फार्मूला उनका टोटल के का क्या बना था, तो K is equal to L one plus L two बटा L one by K one और L two by K two. तो आप ये मत सोचिए कुछ यहाँ नया पढ़ रहे हो, ठीक, केवल डायग्राम बदला है, आपका चैप्टर बदल गया है, फार्मूला वही निकल के आया है जो आप पढ़ के आए हो फर्स्ट ईयर में। तो जैसे इस फार्मूले का आप बताने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं, आप खुद ही जान गए होगे। जैसे आप इस फार्मूले का यूज करते थे फर्स्ट ईयर में अच्छे से, जैसे देखा एल वन इतना, एल टू इतना, के वन इतना, के टू, बस डायरेक्ट के निकाल लिए। तो ठीक वैसे ही आप इस फार्मूले का भी यूज यहाँ पर करेंगे, ठीक। फिर आगे क्या हुआ था, ये तो कब यूज करोगे, जैसे इन दोनों की मोटाई बराबर ना हो। अगर मान लो इन दोनों की मोटाई बराबर हो जाए, एक बात का और ध्यान रखेंगे, ये तो मैंने दो के लिए बनाया था, अगर कई सारे गुटके हों मतलब एन तक हों, तो वहाँ पर भी जैसे फार्मूला आपने बढ़ा लिया तो इसे बढ़ा रहे हैं, देख लीजिए। अगर एन होते तो क्या लिखते, T three dot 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 कितना टी एन, बटे में क्या लिखते T two by N, T three by N three और कहाँ तक T N by N, N N चाहो तो लिख लो ऐसे, ठीक। तो ये फार्मूला अगर मान लो पाँच होते तो पाँच तक आप बढ़ा लीजिए, चार हो तो चार तक बढ़ा लीजिए, जितने होंगे उस तरीके से आप फार्मूले का यूज कर लीजिए। मैंने केवल दो के लिए बताया था, ठीक। अगर यहाँ पर ये दोनों बराबर हो जाए, यदि टी वन बराबर टी टू बराबर कितना हो जाए टी, तो क्या फार्मूला बना दो के लिए केवल, तो टी और टी दोनों बराबर कितने बन गए टू टी, यहाँ पर टी और यहाँ पर टी, टी मिल गया कॉमन, तो वन बाई एन वन और वन बाई एन टू। अब अगर एलसीएम ले लो, यहाँ पर टी और टी हटाइए, एलसीएम लोगे तो क्या फार्मूला बना two N one N two upon N one plus N two. मतलब अगर दोनों की मोटाई बराबर हो जाए तो आप उसकी मोटाई भूल जाइए, केवल एन देख लीजिए कितने कितने न्यूमेरिकल हम दिए हैं वही आप रखिए यहाँ पर, सवाल खत्म आपका, ठीक। तो जैसे वहाँ पर टू के वन के टू बटा K one plus K two first year में पढ़ा था, जैसे मोटाई बराबर होती थी आप तुरंत समझ जाते थे मुझे इसकी मोटाई से कोई मतलब नहीं, केवल उन मटेरियल की प्रॉपर्टी रखते थे, और ठीक वैसे यहाँ पर भी एन वन एन टू रखिए, आपका न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाएगा, ठीक। तो चाहे जितने हो आप इसी तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इस पर बेस्ड मैं कोई एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूँ, ठीक। फिलहाल आप आपकी बुक्स में एक्सरसाइज में है क्वेश्चन, आप लोग उनको अच्छे से सॉल्व करिए, और फिर से हम आपके अगली क्लास में आपके लिए फिर से आएंगे, तो इसी के क्रम में आगे और एक अच्छे ज़बरदस्त टॉपिक लेके आएंगे जिसका पार्ट थ्री बनेगा। उसके बिना आप ऑप्टिक्स आपकी अधूरी है। धन्यवाद।